pankaj mishra और हेमंत मुख्यमंत्री सोरेन के विधायक प्रतिनिधि है। वह बरहेट विधानसभा क्षेत्र में हेमंत सोरेन की अनुपस्थिति में उनका प्रतिनिधित्व करते हैं। इसके अलावा वह झामुमो के सचिव भी रहे हैं pankaj mishra. वहीं पार्टी और सरकार को मजबूत पकड़ रखने वाले pankaj mishra संताल क्षेत्र के दबंग खनन माफिया में माने जाते हैं। बता दें कि राज्य में अवैध खनन और टेंडर मैनेज कर अवैध कमाई करने वाले और उसके मनी लॉन्ड्रिंग मामले में बरहेट विधायक प्रतिनिधि pankaj mishra से ईडी की पूछताछ अभी तक जारी है। ईडी उसे रिमांड पर पूछ लेकर पूछताछ कर रही है। वहीं ईडी के सूत्रों के मुताबिक pankaj mishra ने जो बातें बताई हैं उससे सत्ता के कुछ करीबियों की परेशानियां बढ़ सकती है। जल्द ही ईडी इस मामले में रांची के कुछ लोगों को नोटिस भेज सकती है। ईडी के अधिकारियों के मुताबिक साहिबगंज व वन क्षेत्र में भी अवैध खनन हुआ है। ऐसे में साहिबगंज के डी एफ ओ से सोमवार से को पूछताछ की जाएगी। वहीं वन विभाग के कई अधिकारियों को भी अलग अलग तारीखों पर कई सारे कागजात के साथ उपस्थित होने का निर्देश दे दिया गया है। बता दें कि रिमांड पर की जा रही पूछताछ में pankaj mishra से कई सवाल जवाब में खामोश बता रहे हैं। हालांकि कोलकाता के एक कारोबारी का नाम पूछताछ में सामने आया है, जहां अवैध खनन के कमाई का पैसा पहुंचाते थे। वहीं ईडी उस कारोबारियों के हमला कारोबारों के संबंध में पड़ताल में जुटी हुई है। जानकारी के मुताबिक pankaj mishra के सहयोगी रहे बच्चू यादव के बारे में ईडी को जानकारी मिली है कि उसने बिहार के अलग अलग जगहों से वाहनों की खरीद की है। अधिकतर वाहन को खरीद में नकदी के इस्तेमाल की बात सामने आ रही है। ईडी ने वाहन के शोरूम से जानकारी जुटा रही है। वहीं बताया जा रहा है कि ये वाहन मिथिलेश यादव, संजय यादव, लालू यादव समेत कई अन्य लोगों के नाम पर निबंध है। बाकी आप क्या कहेंगे pankaj mishra के इस केस को लेकर, हमें comment बॉक्स में जरूर बताएं।